असलाम वालेकुम दोस्तों स्टार गोट्च फार्म में आपका स्वागत है आज गावन बग्रियां हमारे पास जो बच्चों के साथ थी और हमने अमारे पार्म पे सैट करके गावन किये ऐसी लगभग पाँच बग्रियां है मेरे पास तो हम लोग आज उनका एक वीडियो लेके आया है आपके लिए पाँचों गावन है और कुछ पतीरा से गाव है कुछ कोटा से गाव है तो अच्छी नसल के बखरों से हमने गाव किया है वो बखरियो को तो आज उनकी वीडियो है जो गावन बखरियां लेना चाहता है और शौकीन है जो जिनके पास जगाएं है वो लेके उसको अपने घर पे ले जाए या फिर हमारे पास भी रख सकता है तो वो मैं आज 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 माशाला जो काफी अच्छा और हेल्दी बच्चा था वो बिग चुका है बच्चा उसका अभी ये बखरी फोर सेल है बखरी ये देखे माशाला ये पतीरा बखरे से हम लोग ने इसको गाप किये बखरी की फिटिंग और अभी से ही आप देखेंगे काबन के हिसाब से भी अच्छी हेल्थ हो गई है बखरी की दूद अभी थोड़ा थोड़ा आ रहे है बखरी का लेकिन थोड़े दिन में इंशाला ये दो ये धाई महिने की गाप है अच्छी चीज हमारी इन बखरीयों की सबसे अच्छी चीज है कि ये कंप्लीट वैक्सिन की हुई बखरीया है सैड बखरीया है यहां के क्लाइमेट में और पहले भी आप लोगों ने इनकी वीडियो देखे थे लेकिन हम लोग बखरीयों को इसलिए रोके थे कि जब भी ये बखरीयां पहले बच्चों के साथ थी बच्चे इनके माशाला बड़े हुए और हमने बच्चे बेच के कान ये बखरी के वहीं से कटे वे आते हैं इससे कुछ प्रॉBLEM नहीं होता है क्योंकि बच्चों के चान इनमें पूरे आते हैं गाउं में कोई निशानी के तौर पे या फिर लग-लग कोई ecosystem है वह सावसे लोग बखरीयों के कान कटे हैं तो बखरी पूरी सहत मंद है अच्छी हेल्दी है साइज भी आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा तो इसको छोड़ के दूसरी बकरी दिखाते है छोड़ दूसरी हाँ इसके लिए ये एक हमारी अलुवरी बकरी है माशालला देखें बकरी की सहत देखें कोटा से लगी है फुल वाइड बकरे से ये बकरी में एक आचल इसका नहीं है सिर्फ एक आचल है मैं वो भी दिखा देता है आपको नहीं रहने दो ये एक्चली ये बता देना बहतर होता है बकरी हेल्डी है हमारे पास भी कुछ बकरीया ऐसी है है जिसके एक आचल है लेकिन दो बच्चे माशालह पूरी तरह से समाल लेती है जो हमारे पास हमारी एक यमनी क्रॉस बकरी दिए साने यमनी कॉस उसने माशाललहं 2 बच्चे दिये हैं ऋवो बखरी एक ही आचलल से उसको भी दूद आता है लेकिन अलहम्दुल्ला वो दोनों बच्चों को पूरा हो जाता है क्योंकि मुसली होता ही है कि हम लोग दूद निकाल भी लेते हैं तो वो निकालने वाला सिस्ट्रम यह बखरी में नहीं मिलेगा बखरी बहुत हेल्दी है बखरी की साइस भी देखेंगे और हम लोग इसका वेट कर इसके दिखा दे यार कितने वेट पे दालो बखरी को वजन पे बखरी माशाल्ला काफी हल्दी है कि दालो माशाल्ला फिफ्टी एट गेजी अठावन किलो दो किलो कम है साट किलो में तो यह हमारी इस पटी की दूसरी बखरी और काफी हल्दी बखरी है हमारी इस पटी में सबसे बड़ी बखरी यही है और इसके बाद हम लोग एक और बखरी है यह लाल वाली यह दिखाई है इसको छोड़ दो, लाल वाली को ले लो यह शिरोई में है यह बकरी, यह बकरी हमारे पाद दो बच्चे के साथ आई थी माशालला दोनों बच्चे हमने सेल कर दिये अभी यह बकरी फिर से गाब है, पतीरा बकरे से हमारे पाद पतीरा बक्रा था हम ने उससे गाप कराया था बक्री छे दात पे हैं और पूरी तरह से हेल्दी है बक्री को एक मिनट छोड़ दो इसके बच्रा आप देखेंगे इसके बच्चे भी लास्ट टेम काफी कुपसूरत थे मालवा से ब्रीड हुई थी जब यह बक्र दो मालवा बच्चे थे माशालला दोनों बच्चे उसके बिग गए तो यह हमारी तीसरी बक्री हो गई है बक्री आप देखेंगे सहत बक्रियों की देखेंगे माशालला सारी बख्रिया शाइनिंग है सब बख्रियों में ये कोटा माधी एक और है हमारे पास ये भी हमने कोटा बख्रे से ब्रीट कराया है ये बख्री को मक्की चिनी कलर में है बख्री माशालला काफी खुबसूरत है माशालला तो ये हमारी इस पटी की चौती बखरी हो गई पतीरी बखरी ले लो इसको याली बखरी को छोड़ दो इसको याली ले ये एक पतीरी फीमेल है यहने और हमने पतीरा बखरे से लगाए है माशालला पूरी गुलाबी है फुल गुलाबी कलर है सब कुछ है अच्छा माशालला दो बच्चे इसके भी थे लेकिन बच्चे बिख चुके है ये अभी खली इसकी ये फीमेल है ये भी पतीरा बगरे से गाब है पूरी खुर सफेध है ये बगरी के प्रिदिन के लिए अगर कोई भाई पूरी बख्रियां एक साथ भी लेना चाहता है तो भी अच्छा है उनके फार्म के लिए ब्रिडिंग के लिए अगर बहुत से लोग क्योंकि बाहर से लाने के बाद बख्रियां सस्ती तो मिल जाती है हमें लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि उसमें बॉटिलिटी जो बख्रियां मरती है बिमार होती है निमूनिया होता है या इफम्डी होता है ये सारा बहुत बड़ा बड़ा प्रॉब्लम होता है तो ये इन् तो ये हमारी पांच बख्रियों का लॉड है, पूरी बख्रियां अगर कोई एक साथ लेता है, तो भी हम लोग दे देंगे, सिंगल सिंगल लेने वाले के लिए भी बख्रियां, और बख्रियां सारी काब है, इंशालला हम लोग जो प्राइज होगा वो आपको वाटसप पे बताएंगे, आप बख्रियों की फोटू भेज दे मुझे वाटसप पे, इंशालला हम लोग आपको सारा रेड बता देगे, तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी, आप हमें जरूर बताएं, अपने फीड़बेक दे, इंशालला हम लोग आप तक का पूरा डिटेल देग तो वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, असलाम अलेकुम, अल्ला हाफिस